समड संग के दस सुनहरे नियम ऐसे नियम जो बहुत प्राचीन सबसे पुराने सबसे पुरान जो हमारा संग जिसको आज हम समड संग कहते हैं समड का संग उस समय के जो नियम थे वही नियम सुनहरे अक्षणों में आपके सामने यहां लिखे हुए हैं और वैसे के वैसे ही थोड़े बहुत भासा बदली है पहले पाली में बोला करते थे फिर उनको धम लिपी में लिखा करते थे और अब हम इसको देव नागरी लिपी यानि हम जो नाग लोग हैं जो देने वाले हैं देपता हैं देव हैं उन्होंने जो सब्द बनाए उसको देव नागरिक लिपी बोलते हैं यानि यह जो आप हिंदी में जो संसकत में और जो पाली में समय जो सद देखते हैं अक्षर देखते हैं अक्षर देखते हैं वो हम देखे हुए आपके सामने जो यह समण संगे के गोर्डन रूल है उसमें पहला नियम है हमारा केवल समण कि यह जो केवल समण है पहला क्योंकि इसको वीडियो में हम सब सारी वीडियो के बना चुके हैं आज इन सब जितने भी रूल से उनको लेंगे और लाश्ट में दस्मा रूल बताएं तो केवल समण का मतलब है कि जो समण है भारत में पैदा हुए है या जो बाहर रहते हैं वो समण लोग ही इस संग के मेंबर पैदाएसी है उनी का हक है उनी का राइट है समण के अलावा कोई वमण होगा तो उसका यहां कोई मेंबर्सिप या कोई राइट नहीं बनता चाहें वो कुछ भी कहें चाहें वो अपने को कहीं से समण का सार्टिक्ट भी लेके आ जाए तब भी नहीं इसका कारण एक अच्छी तरह से जान ले और अच्छी तरह से समझ लें कि बुद्ध की जो सिक्षाएं हैं और बुद् दुनिया के मनुस्य के लिए हैं उसकी कोई लिमिट नहीं है यानि कि वो अनलिमिट है दुनिया के सभी जीवों पे सभी पूद्धों पे दुनिया के हर चीज़ पे वो लागू होता है जो उन्होंने धम सिकाया धम बताया पर जो यहां समण संग है उसकी लिमिट है क्यों और यह इसलिए है क्योंकि समणों का वेलफेयर और समणों का बच्चों का उत्थान और समणों को बचाना और समणों के सित्थ से लड़ना और समणों को आगे बढ़ाना यही इसका काम है इसलिए इसमें सिर्फ समण आ सकते हैं कोई आदमी कह सकता है कि यह बुद्ध के धम स या बुद्ध के युनिवर्सल विचार से छोटा है तो बिलकुल यह छोटा है तो कि इसकी बाउंडरी है जिसके अंदर वमण नहीं आ सकता सिर्फ समण रहेगा बुद्ध का जो धम है उसमें दुनिया के हर तरह के लोग आ सकता है इसनी है दौनों में अंतर है इसको ध्यान कि जो हमारा समाज, जो हमारा संग्ध और जो हमारे लोग हैं उन्होंने कभी भी पूंजी को, पैसे को, रजत को हाथ नहीं लगाया और यहां तक कि जो भिक्वु संग्ध था, जो संग्ध के नियम बुद्ध ने बनाये हलांकि वो भिक्वों के भिक्वों के नियमें हमारे नहीं है पर उन्होंने भी वहां उन्हों को रजत यानि कि जो चांदी है या सोना है या जो धातू किंती है या जो चीज ऐसी है जो पैसे में काउंट हो सकती है उसको हाथ लगाने से मना किया उसको गर्णा नहीं करते थे सिर्फ पका पकाया खाना लेते थे, कच्चा खाना भी नहीं लेते थे, यानि कि किसी से दाल, चावल या इस तरह की चीज भी नहीं लेते थे, वो पका पकाया खाना लियाया करते थे, कभी पकाते नहीं थे, तो यहां जो चंदा नहीं है, क्योंकि अगर आप चंदा लेना अपनी सुरू हो जाएगी या समर्ण संग में पैसा खटा करना सुरू हो जाएगा तो कोई भी पैसे वाला आदमी पूरे समर्ण संग को एक जटके में खरीद लेगा वो कहेगा जी कि मैं चंदा देते हैं ज्यादा मोटा पैसा देते हैं वो बिनाबाद के मुख्य वक्ता बन जाते हैं बिनाबाद के मुख्य अठिती बन जाते हैं बिनाबाद के वो मंच का संचलक बन जाते हैं और बिनाबाद के वो उसके पूरे मालिक बन जाते हैं और अपनी मर्जी महां चलात नहीं पैसे का लेंदंदन हुआ सब अपना खानए लेकर आते थे अपने वह की जगे बैठते थे तर अपने संग की बात करते काति यह जो पूरा जो यूऊरॉप है और जो पूरा पश्चिम की जो दैस हैं उन दैसों के अंदर समाजवाद सिर्फ किताबों में और सब्जेक्ट में वो दरसल पूझी वाद उनकी यहां चलता है और उनका बच्चा बच्चा पूझी में लिप्त है और वो सारे सारे कौफरेट घराने हैं सारे के सारे ही वो पैसे में चलते हैं और पैसे में डील करते हैं और यह प आदमी के पास में पैसा जादा है और उस आदमी को छोटा मानते है जो आदमी करेक्टर का बहुत मजबूत है जो पंचसील मानता है जो मौरल डूटी मानता है जो आदमी को आदमी समझता है जो प्यार और करोना भायचारा मिक्ता जानता है उसको हम छोटा मानते हैं ये देन हमारी नहीं है, ये देन पश्चिम की है, ये पैसे की देन है, इसलिए समढ़ संग में कभी भी पैसे का खेला नहीं हो सकता, यानि कि पैसा नहीं खेल सकता, पैसा वाला कोई अगर आदमी आता है, तो बहुत अच्छी बात है, पर उस से उतना ही समढ़ संग पैसा लेता है, जितना सप्का खर्चा आता है अगर कहीं खर्चे की मीटिंग होती है तो जैसे तीन सो दस रुपे का खुद का खर्चा लिया जो ये मीटिंग हुई और उस मीटिंग के अंदर और वहां जो खर्चा हुआ वो तीन सो दस रुपे लिया गया तो बहुत लोग ने ज्यादा पैसा देने की पिसकस की मगर उनसे नहीं लिया गया और ये कभी लेन ये इसको कभी लेना भी नहीं जो इसका तीसरा निम्म है वो है जाती का भ्यास यानि कि जाती का भ्यास कभी नहीं पहले भी जाती नहीं थी जाती ब जाती का पहले था ना जाती हमने बनाई ना जाती को हम जानते हैं और ना जाती कहीं होती है और ना जाती का कोई जिक्र है इसकिए जाती का अभ्यास यहां कभी नहीं हो सकता क्योंकि अकर जाती का अभ्यास करोगे तो संग का अभ्यास नहीं कर सकते और जो संग का अभ्यास क है जो भी जाती को रखेगा और जो भी जाती का इस्तमाल करेगा और जो भी जाती की बात करेगा वो अपने बच्चों को अपने हाथ से जहर देगा यह जहर है और इसका हमेशा मौत है मौत के रावा कोई इसका पैणाम आता नहीं हमारे लोगों के लिए और जिन लोगों के लिए ये अम्रित है जो लोग इससे मज़ा लेते हैं वो जाती का अभ्यास कभी छोड़ेंगे नहीं क्योंकि उनको बिना कमाए खुब पैसा खुब उनकी रोजी रुपी मिलती हैं कि बच्चे बिदेश हमें पढ़ते हैं सि केवल संगबाद का मतलब यह है कि संग के अलावा संग की बाद के अलावा संग के नियम के लावा और संग की जिक्र के लावा यहां कोई और वाद नहीं चलता जैसे व्यक्ति वाद नहीं चलता जैसे नेता वाद नहीं चलता जैसे एकल वाद नहीं चलता जैसे राजा वा बिखेंगे और जो भी काम होगा वो मिल के करेगा किसी व्यक्ति और को इससे ले भी सकता है और वो कोई काम अगर देगा तो संतवела로 को संहीं ऐख बता है और हरई उसका मालिव होता है और हर एक रिपौर्टिंग हर एक बात संग को पतानी होती है, हाउस के अंदर रिपोर्ट करनी होती है, संग जो निर्ने लेता है, वही सब को मानने होता है, इसलिए यहां केवल संग बाद चलता है, यहां मुरुसमर्तिवाद, व्यक्तिवाद, एकलवाद, राजावाद, नेतावाद, यहां कुछ नहीं चलता, न चारो चीजे जहर हैं किसी भी संग के लिए हैं, अगर संग को तोड़ना हो तो उसमें पद बना दीजिए, संग को तोड़ना हो तो उसमें किसी व्यक्ति की प्रतिष्टा इस्थापित कर दीजिए, किसी व्यक्ति को इस्थापित कर दीजिए, संग को तोड़ना हो तो उसमे मंच बना दीजिए क्योंकि जैसे आप मंच बनाएंगे जो मंच में बैठेंगे वो संग से अलग हो जाते हैं वो उचे हो जाते हैं बड़े लोग हो जाते हैं उनमें अकड़ा आ जाती है और जिसके गले में आप माला डाल दोगे वो पिरमुख हो जाता है वो निद्यता बन करते उनके पास कोई पद नहीं और का जिक्री नहीं के नाम भी खतम है और प्रती स्थापित नहीं हुए आद तक को इस्थापना नहीं बनी और नहीं बनती है, इसलिए संग में सबको अपना जीवन देना है, इहां सब को जो मिलेगा वो साहमिक रूप से, जो संग में सब को मिलेगा, वो मिलेगा, मिले का ज़रूर, क्योंकि संग फल बहुत देता है, इसलिए सब इम्तिया करें, और संग में कोई ताकत लगाएं, बहुत अच्छे मीटे फल इसके आते हैं, और सब को मिलते हैं, इसका छटा नियम है पंजी करण कभी नहीं संगों के कभी ना रिष्टेसन हुए है ना इनका कोई मालिक हुआ है ना पंजी करण हुआ है क्योंकि जब कैसी चीज का पंजी करण होता है तो उसके मालिक का नाम देना होता है अगर आप किसी संग्ठन का रिष्टेसन कराओगे तो पहले मालिक का नाम दोगे तब राइश्टेसन होता है पर संग का तो कोई मालिक होता नहीं तो जब संग का कोई मालिक नहीं होता तो संग का राइश्टेसन नहीं हो सकता तो संग का राइश्टेसन जिंदिगी में कभी नहीं हो सकता ना ही संग का नाम से कोई एकाउंट खुल सकता है ना ही कभी होगा इसलिए इसका पंजीकण का सवाल नहीं उठता और जब पंजीकण नहीं होगा तो इसका कोई गोशत मालिक भी नहीं हो सकता और इसका कोई गोशत मालिक भी नहीं हो सकता क्योंकि संग का मालिक संग ही होता है और कोई ही होता है संग में लोग इखटे रहेंगे वो सब संग के मालिक होते हैं जैसे इखटे होते हैं वैसी संग ताकत में आ जाता है और जब अलग-लग होते हैं तो फिर हर एक संगी अपने घर चला जाता है इखटे होते ही संग के लिए सब से उपर हैं वो उसके वलाद से उपर हैं उसके बेटे से उपर हैं उसके परिवार से उपर हैं उसकी जमीन जाजा से उपर हैं उसके जीवन से भी ज्यादा उपर हैं क्योंकि संग के आदेस ही सब चीज बचाएंगे संग के आदेस ही आपके बच्चों को बचात और ना ही किसी को सवाल उठाने की इसमें इजाज़त होती है क्योंकि संग तबी तक है जब तक इसके आदेस को मानते हैं जो आदेस को मानते हैं वो संगी है और जो आदेस को नहीं मानते हैं यह कमाल की बात है और यह एक बहुत अच्छे उधारण इसके हैं कि जो संग ने आ आदेश नहीं माना था बुद्ध ने तो उनको देश निकाला या उनको मौत की सजा और या उनके परिवार की सारी प्रॉप्टी जब तीनों मैंसे एक उनको डंड लेना था ये संग का आदेश था जो सको टाल नहीं सकते थे और सिद्धत गौतम को भी जो बाद में बुद् देता है ताकि वो सारे सारे लोगों का वेलफर करें और इसका आठ्वा जो नियम है वो है संग राजनिती में कभी नहीं जाएगा क्योंकि संग कभी भी राजा की सकती में या राजा के पीछे या राजा के दरवार में खड़ा नहीं होता है संग के दरवार में राजनिती खड़ी होती है, संग बहुत बड़ा होता है, राजनीती छोटी होती है, जिन लोगों के पास संग है, वो रोज राजनीती कर सकते हैं, रोज राजा बना सकते हैं, रोज बिगार सकते हैं, उनके पास राजा बनाने का और राजा बिगारने का पूरा संसाधन मौदिद होता ह है और आज के समय जब की बैलेट प्रेपर से काम होता है बोर्ट से होता है रिखटे होके होता है लोग सवा होती है लोगों की सवा होती है तो संग ही लोग होते हैं अगर उनमें लोग ज्यादा होंगे लोग ज्यादा होंगे तो वो जो चाहें वो कर सकते हैं राजनीती इसन पाजनिती के बादें बताया है वो वीडियो में हैं डिटेल में हैं यह सारी वीडियो है आप उसमें देख सकते हैं और नौवा नियम है कि संग घातक की बाक्षी संग में कभी नहीं जो संग घात में आ गया और जिस पर संग घात संग ने कुरूब कर दिया और संग ने चाहिए, संग घात का कभी सोचना भी नहीं चाहिए, संग घात का पूरा वीडियो आपको मिल जाएगा, और आज जो चर्चा होगी, क्योंकि दस्मा नियम पूरा हो रहा है, और यह दस्मा नियम है, वो है, उपरोक नो नियम, विने संग का, यह संग का अधार है, यह ना कभ को पूरी तरह से एक दिवार देता है एक किला बना देता है संग की चार तरफ के संग के नौ नियम में कोई घुस नहीं सकता कोई बदल नहीं सकता कोई उसको खतर नहीं कर सकता कोई अमान नहीं यह नियम हम ऐसा से ऐसा के ऐसे क्यों रहेंगे जब दुनिया में कोई भी चीज जोडने की सुरुवात होती है चाहे वो व्यक्ति है चाहे प्राकर्टिक कोई वस्तू है जब भी जोड़ा जाएगा तो जोडने के कुछ फिक्स नियम होते हैं कुछ आधार भूत नियम होते हैं कुछ कार्डिनल होते हैं कुछ ऐसे नियम होते हैं जो इस्थाई होते हैं कुछ ऐसे नियम होते हैं जो बेसिक होते हैं जिसके आधार पर वो बनता है कि दुनिया की कोई भी वस्तू कोई की चीज जब भी खटा होगी उसके खटा होने के प्राकर्टिक इस प्रकार जितने भी यह नियम होते हैं प्राकर्टिक होते हैं इन सारे प्राकर्टिक नियमों को जुड़ने के नियम थे उनको सबसे पहले बुद्ध ने अपने सद्द दिये यानि कि अपने शब्द दिये अपनी आवाज दी और उनको इखटा करके बताया चल तो यह पहले से भी रहे थे पर बुद्ध ने भिकु संग और भिकुणी संग और उपासक और उपासी का संग के लिए कुछ नियम fix कर दिये और जो नियम fix थे उनके नंबर 227 को के लिए और 311 विकुने के लिए बनाए उनके अपने नियम थे हमारे नियम नहीं थे पर हमारे नियम और उनके नियम लगबग मैच करते हुए similar हैं क्योंकि हमारे जो नियम है वो गुद्ध से पहले चल रहे हैं समर संग के नियम थे वहीं से लेके बनाएं इस नियम मैच करते हैं कैसे मैच करते हैं जैसे इसके अंदर जो बुद्ध ने कहा है कि इसमें वही व्यक्ति आएगा जो धमों में विश्वास रखता होगा वो आएगा और हमारा जो नियम समणों का है वो यह है कि जो समण में वि कोई भी पैसा नहीं लेगा रजत नहीं लेगा और कोई भी चीज यह नहीं लेगा जो खाने पीने की चीज के लाब है और वह भी खाने पीने के टाइम में और हमारा जो नियम है उस नियम में कभी भी समर्ण संकी सभा में पैसा नहीं लिया गया नहीं यह पैसा मिलने के कहीं नियम है हमारा नियम यह है कि जहां भी समन मिलेगा वो हमारा अपना इस्थाई निवास होता है पूरी दुनिया में पूरे भारत में जहां भी समन है वो हमारे घर हैं वो हमारे मठ हैं वो हमारे हमारे पूरी पूरे सिस्टम है विकु का नियम था कि यहां गरस्त नहीं होगा पर हमारे नियां गरस्ति कोई पावंद्य नहीं कुई हम तो सारे इक सारे गरस्त हैं विक्रों नियम बनाया कि पद्ब परतिष्ट्टा और मंच और माला नहीं होती महा वो नियम यहां भी है। के अंदर भी पज़ पोश्ट मंचमाला नहीं होती थी वो हमारे यहां भी नहीं हैं विक्को ने कभी राजा से आस्रे नहीं लिया कभी राजा आस्रे में नहीं गए कभी राजा के यहां जाके रुके नहीं कभी उनके दरवार में जाके ठैरे नहीं कभी उनसे मदद नहीं मा नियम बाद बनाया वह यह था कि नियम का पालंग करेगा तो भिक्कु संग में रहेगा और नियम का विनय का पालंग नहीं करेगा तो भिक्कु संग में नहीं रहेगा वही नियम पहला चला रहा था जो हमारा है कि जो संग के नियम का पालंग करेगा वह संगी है जो नियम का पालन नहीं करेगा तो बुद्ध ने भी दंड बनाए जो बाद में बनाए और हमारे समण संग में जो साधान लोग का संग था उसमें दंड पहले से चले आ सारे नियम वही से चलते आ रहे हैं पर एक बात जो खास है और जो खास बात है वो दुनिया की सबसे अनौकी बात है वो अनौकी बात इसलिए हैं क्योंकि आप यह देखो कि नियम जो बनाए जा रहे हैं वो हमारे कल्यान के लिए हमारे वैलफेर के लिए और पूरी दुनिया में ये नियम बनाए जाते हैं पूरी दुनिया में चलते हैं पर पूरी दुनिया में दो तरह से लागू होते हैं नियम तो वहीं है जो आदमी के वेलफेर में चाहे यहां बने चाहे यरुसलम में बने या मक्का मदिना में बने चाहे ग्रीक में बने चाहे ग्रीस में बने कह तो समझाती है खाले खाना तेरे पेट का अच्छा होगा तिरे स्रीख ठड़ेगा खाले पर वह सुन्ता नहीं तो उसको ढराती है बाबा आ जायेगा तुझे ले कामक्सद है खाना लागू करवाए जाए या कोई डर या कोई लालस देखा के उसको लागू करवाए जाए पूरी दुनिया में welfare मियमों को दो तरह से लागू करवाया जाता है तो बुद्ध ने सबसे मुश्किल काम चुना बुद्ध ने ना तो किसी को डराया और ना किसी को लाल्च कि लिया बुद्ध ने पैतालिस साल तक मेहनत की, अनुभव दिखाया, अनुभव से सिखाया, उसको समझाया और बताया कि ये जो नियम है, जो नियम मैं जीवन जीने के दे रहा हूँ, वो नियम सारे के सारे वैलफेर के हैं, चाहे वो पंसील है, चाहे वो आटसील है, चाहे वो तीन सो ग्यारे सी नहीं अपनाया खास्तों से यूरोप में जो नियम मिलते हैं सुरू में जो कार्डिनल नियम मिलते हैं जो आदारभूत नियम मिलते हैं मनुश्य के उसमें दो तरह के नियम मिक्स है एक तो है जो व्यक्ति से संबंदित है जैसे हमारे नियम है जूट नहीं बोलना या पुरसों ने या सभी लोगों ने इनी नियमों को लिया है जो पंसिल के नियम है पर वहाँ पर मिक्स कर दिया है वहाँ पर मिक्स ये किया हुआ है कि ये जो नियम है ये नियम नोंने प्राकट की बजाए किसी चमतकारिक सक्ति के बताएं और चमतकारिक सक्ति जब लोगों न के नाम से करवाया गया और उसको चमतकारिक सक्ति का नाम दे कर तो वहां डराया गया कि अगर तुम यह बात नहीं मानोगे तो तुम्हारा नुकसान हो जाए कौन करेगा चमतकारिक सक्ति करेगी तुम इन नियमों को मानोगे तो तुम्हें बड़ा लाब होगा तो कौन चमतकारिक सक्ती करेगी यह बार ठीक है कि अगर आप जूट बोलोगे तो आपका नुक्सान हो जाएगा और आप जूट नहीं बोलोगे तो आपका फाइदा हो जाएगा आप सराब नहीं पियोगे तो आपका फाइदा हो जाएगा आप अगर वेबचार करोगे तो आपका न नुकसान नहीं होगा पर इसको डर बठा दिया कि वो चमतकारिक सक्ती तेरा नुकसान कर देगी अगर तूने चोरी की तो वो चमतकारिक सक्ती तेरा नुकसान कर देगी अगर तूने सराप पी तो और वो चमतकारिक सक्ती तेरा फायदा कर देगी अगर तूने यह नहीं किया को चमतकारिक सक्टी से और यह भी कह दिया कि यह ज्वाइब नियम है यह जो लोगों को जंज्यागरी की नियम है यह कहीं से आए हैं तो दो तरह के नियम एपलाई किये गए एक तो बुद्ध जैसे वेक्टिन जिनने साफ साफ कहा है कि यह प्राक्रतिक नियम है इनको कोगे इसका अनुभव कर लो इसको देख लो तो यहां भारत के अंदर यह बात पताई गई पर भारत के बाहर जो नियम है यही नियम उसमें कुछ चमातारिक सक्ति की सक्तियां डाल डोलके और लोगों को बता के वो अपनाए गई वो बताए गई तो दो तरह से माँ अपने तो फाइदा होगा वो कहीं चमातारिक सक्तियां तेरा फाइदा करेगी और ने तो तेरा नुक्सान होगा वो चमातारिक सक्तियां तेरा नुक्सान कर देगी इसलिए यहां जो यह कौडल नियम है यह जो संग के नियम है यह प्राशिन नियम है और इन नियमों में हर चीज है इसमें मौरल नियम है इसमें मौरल नियम छुपे हुए है इसमें मौरल नियम है पर ऐसे बॉरल नियम नहीं है जो सक्त बुद्रे मराये थे जो लोग धमिक हैं जो धम को मानते हैं जो बुद्र को मानते हैं वो उन्हों region का या मजभ का काम नहीं कर रहे हम यहां कोई मत का या किसी पंत का काम नहीं कर रहे हैं हम यहां कोई विचार का जो धार्मिक या ध्मिक विचार रहे हैं क्योंकि हम मुसीबत में हैं और मुसीबत वाले आदमी को धंव नहीं बचा सकता दुनिया में आज तक भी मुसीबत वाले आदमी को जिसकी गले पर तलवार हो या जिसको गुलई लगने वाली हो कितना यह धंप क्या डिम्वार कव सकती क्यों कि जितने भी चोर होते हैं को फांसी के सजा होती है वो सारी किसी मजःद से और को मानने वाले हिए उक उनसे कहते हैं याद कर सकता है आपको संग भचा सकता है धं आपकी जीवन की या जो धर्म आपके जीवनका विश्वास है वो आपका है वो है उसको सांपरदाइक बना दिया गया है उसको संपदाइब में बना के उस पर नितागरी चलती है यह सब जिए होता है इसा भारत के दना तो बहुत जादा होता है इसलिए उससे जान नहीं बचने वाली आपके रापके बच्चों अगर धमिक होने से या धार्मिक होने से या रिलिजिस होने से या मजभी होने से जान बस्ती होती तो ये सारे मजभ वाले रिजन वाले और ये जो धमिक लोग हैं ये त्राहिमान त्राहिमान नहीं करते ये परिशान परिशान नहीं होते बचा लेता है इनका मजभ इनका धम है आपकी ताकत बिखरी हुई है उनत्यस लाग संख्णों ने हमको टुक्ड़े टुक्ड़े करके हमको बिल्कुल खतम कर दिया छह जाजार साथ सो तेतालिस जातियों बदल दिया बात के ये जो संग्ठन है संग्ठन को मतलब सब को इखटा होना होता है संग बनाना होता है ये अलग अलग तोड़ी होते हैं पर लोग मानते नहीं उनके नेता मानते देंगे और अगर ज्यादा कहोगे तो आप पे इजाम लगा देंगे आप के दो भी आप निता बने आए हो आप फ़डाना है अठलाना है यह हो है इसलिए हमेरे जो परेशानी हो रही है इकटे होने में वह बाहर से नहीं है बाहर से कोई नहीं आ रहा है यह कहने के लिए कि यह हमारी सारी परेशानी तो अंदर के जो हमारी लोग है जो दो करते घुम रहे हैं बड़े sans क्या नहीं है ये सब इनके दिमागों में चलता रहता है हमारी परिषानी ये हैं हमारे परिषानी बाहर में इसलिए इस परिषानी से बाहर निकलने के निये हमको तेजी से होना है और हमें तेजी से चुड़ना है अगर हम तेजी से खटे होंगे और तेजी से चुड़ेंगे और ये दस नियम रट्टा मार लेंगे और दस नियमों पर हम चलेंगे और दस नियमों को हम अपना लेंगे तो हमें जुड़ने से बहुत जीवित हो जाएगा नहीं होगा फिर कुछ दिन्तियार करना कोई डॉक्टर हम बेट कराएंगे कोई गुद्ध आएंगे आए आए तो ठीक है नहीं आए तो मरो इसलिए इससे पहले के हम मर जाएं और दवाई बाद में आए अकलबंदी इसी में है कि दवाई हम पहले रख है अपने पास में फिर जो मुसीवत आएगी फिर हम सब जेल लेंगे और दवाई हमारी है संगं नमामी यानि संग को नमन करते रहें संगे सक्ती यानि संग की अंदर सक्ती है और है संगं सरनंग अच्छामी यानि कि संग की सरन में संग के साथ संगराम करना है संग के साथ है हमें जुड़ना है जुड़ना है जुड़ना है जुड़ना है जुड़ना है और हमें तब तक जुड़ते जुड़ना है जब तक हमारी जानना बच जाए और उसके बाद और ज्यादा जुड़ना है कि फिर ऐसा समय ना जाए इसलिए जो जो जुड़े हैं वो वो बचे हैं और जो जो नहीं जुड़े हैं वो मारे गए हैं जंगल में भी जानवर जो एकटे रहते हैं वो बच जाते हैं और जो संग से अलग हो जाते हैं जानवर दूसरा जो होता है हिसक जानवर वो उनको खा जाता है अंग्ठर मारे जाएगे. और रहे 600 पाली में बहे जाएगे इनका वजूद मिन ही मिलेगा. यह कि किसी की पास 50 हैं, किसी की पास तीस हैं, किसी की पास पचास है. बहुत ज्यादा किसी की पास नो धिसी की 사 is, यह किसी पास ना किकी होई है, इन denial जो पैसे देने भाई बंद करने हमें क्योंकि चंदा हम ना लेते हैं ना देते हैं चंदा देंगे जब इखटे होके आओगे तब वन्ना जाओ भाड़ में क्योंकि हमें करना क्या तुम्हारा सतर साल से हम चंदा देते देते परिसान है और तुम एक नहीं होते एक नहीं होते अ तो अपना संविधान भी बापिश लेकर जा रहा हूं कि निकमों से तो कुछ नहीं होने वाला इसलिए भाई निकम में नहीं बनना है जुड़ना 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 है और संघंग नमामी बोलते जाना है और तीन वार संगहम नमामी अपने खुन में डालो, सुबह उठने के बाद संगहम नमामी, दुपए दो बजे संगहम नमामी और साम को सोने से पहले संगहम नमामी, जैभीम नमवुद्धाय के साथ संगहम नमामी भी करना सूर कर दो, संगह को नमामी करते रहोगे, संगह आ हम बच जाएंगे गारंटी है पहले भी बचे थे अभी भी बच जाएंगे गारंटी है दुनिया कोई गारंटी है कोई आदमी हमको छू नहीं सकता अगर हम संग में रहेंगे संग को आज कोई नुपसान नहीं पहुंचा पाया है संग को आज संग को आज तक कोई नहीं मार पाया है जो भी मरा है संग से बाद जाके मारा है इसलिए संगम नमावी करते जाना है संगम सरणंग अच्छा मी करते ना है जीतना है और हर अलत में जीत के मानेंगे धन्यवाद संगं नमा आप सभी से ये निविदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़नी चाहिए या प्रिंट में, किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो आडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है ये सभी copyright free हैं आप अपने facebook पे, अपने page पे, अपने tutor पे या अपने handle पे, या link को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं, आप YouTube पे चला सकते हैं अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाज़त लेने की या पर्मिसल लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सबका है हम जो बताते हैं, वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है उन्ही की बात को सरल भासा में बताते हैं हमारा सर्फ इतना right है इस पे कि हम इसको load कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है सरेण गच्छामू संगं सरेण गच्छामू संगं सरेण गच्छामू तुम्तियं पी बुद्धं सरेण गच्छामू तुम्तियं पी बुद्धं सरेण गच्छामू तुम्तियं पी धम्ममर सरेण गच्छामू बूतियं पी दम्मं सर्णं गच्छानी ततियं पी संगं सर्णं गच्छानी बूतियं पी दम्मं सर्णं गच्छानी ततियं पी दम्मं सर्णं गच्छानी साथू, साथू, साथू